वेलकम को बैचरस नोटी फूर फॉर फ्रेग्नेंसी सीरीज में आज हम आपको बनाना सिखाएंगे सुवा गाज़ा यह सुवा की भजी है जिसमें आई पॉंटिटी में आइरल है विटामिन सीवी हिपायच में खोड़ा केल्शियम है विटामिन ए है इसके अलावाद केरोटिन वाला गाज़ा है हमारे पास तो सुवा गायलत पराणी की विए क्या क्या चाहे लिए यह मैं आपको बता देता हूं यह सुवा, सुवा की भाजी, विडियल मच, गाज़ा, लगबा कोटी, प्यास, टमाटर, धनिया पत्ती, लैस्वं, धनिया पाउडर, गरम मसाला, नमक और अल्वी चलिए बनाना चुदू करते है सुवा गाज़, सबसे पहला क्या करना है एक कडाई के देटे इसमें डालते हैं खुगास आते एक चमच तेर दालते हैं इसमें एड़ करेंगे बारी गटिल के लशन, एक चमच रसन डाल देया है इक से ड्रीड चमच यानि कि तीन सर चार अब इसमें आड़े हैं अनियन लगवक्त एक वीडियो उटाइड अनियन इसमें आड़ करें प्लाइस के ओगा और इसको ट्रास्परेंट में तक फूप करें अनियन को बलदी फूप करना है तोड़ा साथ इसमें नमक एड़ करें अनियन को जाता है जैसे कि आप देख रहे हैं और अनियन कांस्रेंट में शुरू हो गया है आप इसमें एड़ करनेंगे लगवक्त वारी कटे देगे गाज़ा डाले के बाद को बोड़ा सब्सकूप करना है कि इसकी गाज़ा को पूरा टैमिलता है आप कोई भी बादी तो आलू के साथ भुनाते हैं जैसे कि आलू मेती आलू वालक प्लेगेंशी के दोरान आलू की जगह आप इसमें भीटू या गाज़ा करें वो काफी भैल भी हो जाएगे आपके लिए तो ये गाज़ा दुमारे में इसमें पॉते हो रहे हैं और ये पावर को चुके हैं अब और ये अध sniff में स्वा का प्रॉंक रखना है तो गरम साल भी कर नहीं लेकिन गाज़र की मिखास के साथ गरम शाले का फ्रवार अशा लच़ता है इसलिए होने इसमें वेरम मसाला नाला है और अब हैयल्डी बोल्न के लिए विटामिन C से और गूर टमाटक ये लगवर 3 ट आथा डालें और आथा इस़ों बचा लें बात के लिए सूवा डालनें के बाद सूवार डालनें समय उसमें डाने के पार में इक प्रोड़ाल नमा स्वार कमशा है कि में इन When you made some about a war ये ये टमाट़ामारे तो खुल के अब अब इसमें करेंगे कि अजय को मुद्ध आपकश करफू करें समय कौा कि मिक्स करने के बाद के वह रहा होगता है इसमें को गवर करके एक विए छोड़ेंगा काटी साथी सुवा में कापी जादा पानी होता है तो पानी अतना जुछ से छोड़ेंगी तो फो रिडियूस हो जाएगी तो एक बचे हुए टमाटा में आड़ करने हमें बाकि जो हमारी भजी है वो फिरसे नौइश हो जाए और साथ में गाजर की विभास के साथ तमाटा का कुड़ा पना जाए और तमाटा में विटामिन C है जो कि सुवा के आईरन को आसानी से अब्सॉब कर लेगा बेवी की जो गौन्स है वो काफी स्ट्रॉम गुलाती है इससे तो बस अब कुछ नहीं करना है हमें ये तमाटा डालने के एक बाद इसको एक बार और टावर करके छोड़ देना है लगना को निट के लिए और उसके बाद लिया पत्ती से गार्मिश करें और तयार है आपकी स प्रेगनंशी में अचे के लिए और आपकी आरण टेफिशियनसी उसको कम करने के लिए बहल अच्छा है नेचरल है जरूर रही के लिए आप आście